दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पांडिया स्टोर सीरियल एक सूपर डूपर हिट शो साबित हो चुका है जिसमें नजर आने वाले सभी कलाकार पॉपलर हो चुके हैं और उन्ही में से एक कलाकार है अभिनेता कनवर धिलो जो शिवा का किरदार निभाते हुए नज कि इनका फैमली बैग्राउंड क्या है ये किस परिवार से तालुक रखते हैं और किस तरह कनवर धिलो ने अपनी पहचान एक सफल अभिनेता के तौर पर बनाई है आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इन ही सब सवालों के जवाब देंगे इनकी फैमली हिस्ट्री बत तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक पर उससे पहले अभिनेता कनवर धिलो के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें पांडिया स्टोर सीरियल में शिवा का किरदार निभा कर लाखो करोडों दर्शकों का मनुरंजन करने वाले अभिनेता कनवर धिलों के परिवार के इतिहास के बारे में बात करें तो इनकी family history शुरू होती है इनके पिता दीप धिलो से जो profession से एक actor है जिन्होंने बॉलिवुड इंडस्री को एक से बढ़कर एक कई सूपर हिट फिल्में दी है जिसमें दिल अपना पंजावी, ये रास्ते हैं प्यार के और हुकूमत जैसी कई फिल्मों के नाम शुमार है अपने फिल्मी दुनिया में काम्याब होने के बाद इनके पिता ने अपने माबाप के पसंद की लड़की रादा धिलो से शादी कर ली थी और आज शादी से इन्हें दो बेटों का आशिरवाद मिल चुका है आपको बता दें कि इनकी माँ एक हाउस वाइफ हैं जो अपने घर और परिवार को बहुत अच्छे से समालती हैं अब बात करते हैं इनके भाई के बारे में जिनका नाम जसकरन धिलो है जो लाइम लाइट से दूर रहकर अपने करियर पर फोकस कर रहे हैं अब बात करते हैं इनके घर के स्टार कनवर धिलों के बारे में तो आपको बता दें कि इनका जन्म 15 मार्च 1993 को मुंबाई में हुआ था और इसी के चलते इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई भी यही से कम्प्लीट की थी वहीं अगर बात करें इनके अभिने करियर के बारे में तो इन्होंने अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत साल 2012 में आए नए शो दबॉडी प्रोजेक्ट में कुनाल का किरदार निभा कर की थी और अपने इस किरदार से सभी दर्शकों का खूम मनुरंजन किया था और इसके बाद इन्हें न बोले तुम न मैंने कुछ कहा टू में अभिने करने का मौका मिला था जो इन दिनों पांडिया स्टोर सीरियल में शिवा का किरदार निभाते हुए नजर आ रहे हैं अब बात करें इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में तो आपको बता दें कि ये फिलहाल अभी सिंगल है और फिलहाल अभी ये अपनी को स्टार एलिस कोशिक को डेट कर रहे हैं जिन्हें आप इनहीं के साथ पांडिया स्टोर सीरियल में रावी का किरदार अदा करते हुए देख रहे होंगे जहां साथ साथ काम करने के दौरान ही दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ गई और अब यही नजदीकियां इन्हें रिलेशनशिप तक ले आई हैं और अब खबरें आ रही हैं कि ये दोनों अपने आक्टिंग करियर में काम्याब हो जाने के बाद एक दूसरे से शादी भी कर लेंगे तो दोस्तों आपका कनवर धिलो के फैमली हिस्टरी के बारे में जान कर क्या कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें